दोस्तों अगर आप भी भारतीय टीम की शानदार जीत से बेहद खुश है तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों भारत और इंग्लैंड के बीच खेले गए चौथे टेस्ट मुकाबले में भारतीय टीम के खिलाड़ियों ने बड़ा ही शानदार प्रदर्शन करके इंग्लैंड की टीम को धूल चटा दी और इस श्रृंखला में दो एक से बढ़त बना ली है। इस चौथे मुकाबले में भारतीय टीम के हर एक खिलाड़ी ने बड़ी शानदार प्रदर्शन करके दिखाया, जिसकी बदौलत ही भारतीय टीम ने इस मुकाबले में एक ऐतिहासिक जीत हासिल कर ली है। तो चलिए दोस्तों बताते हैं आपको चौथे टेस्ट मुकाबले के आखिरी दिन की पूरी हाईलाइट्स के बारे में। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है भारतीय टीम के इस मुकाबले में जीत के हीरो कौन है, नीचे कॉमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जा रहे चौथे टेस्ट मुकाबले में इतना जबरदस्त खेल देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से इस मुकाबले में रोमांच की सारी सीमाएं पार कर दी हैं। बता दें आखिरी दिन का पहला सेशन भारतीय टीम के लिए कुछ खास नहीं रहा था। इंग्लैंड के सलामी बल्लेबाजों ने शुरुआत से ही बड़ी शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया था, जिसको देखकर तो ऐसा अनुमान लगाया जा रहा था कि अब भारतीय टीम इस मुकाबले में पिछड़ जाएगी। लेकिन तभी भारतीय टीम के गेंदबाजों ने इतनी धुआंधार गेंदबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया, जिसकी वजह से भारत ने इस मुकाबले में बड़ी शानदार वापसी कर ली थी। पहले तो इस मुकाबले में भारतीय टीम की ओर से हर मोड़ पर शानदार प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी शार्दुल ठाकुर ने भारतीय टीम की पहली सफलता दिलाई, जिसके बाद भारतीय टीम के खिलाड़ियों का मनोबल कुछ हद तक बढ़ा था। लेकिन अभी भी भारतीय टीम के गेंदबाजों ने इस मुकाबले को जीतने के लिए नौ विकेट लेनी थी। दोस्तों बता दें जब से दूसरे सेशन की शुरुआत हुई तब से भारतीय टीम के गेंदबाज एक अलग ही रूप में नजर आ रहे थे। उनकी गेंदबाजी को देखकर ऐसा लग रहा था कि न जाने वो भोजन के समय ऐसा क्या खाकर आए, जिसकी वजह से वो धड़ाधड़ एक के बाद एक घातक गेंद डाल रहे थे। पहले तो भारतीय खिलाड़ियों ने शानदार फील्डिंग करके डेविड मलैन को रन आउट करा। इसके बाद रविंद्र जडेजा ने एक बड़ी शानदार गेंद डालकर इस पारी में घातक गेंदबाजी कर रहे थे हसीब हामिद बोल्ड आउट करा दिया। इस विकेट के साथ भारतीय टीम का मनोबल पूरी तरीके से बढ़ चुका था और अब तो ऐसा अनुमान लगाया जा रहा था कि भारतीय टीम की इस मुकाबले को जीतना काफी हद तक बढ़ गई है। लेकिन दोस्तों इसके बाद तो हमें ऐसा करिश्माई वाक्य देखने को मिला, जिसके बाद तो भारतीय टीम के इस मुकाबले में जीत लगभग तय हो चुकी थी। ये वाक्य था जब भारतीय टीम के गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ने लगातार दो ओवरों में दो जबरदस्त विकेट लेकर भारतीय टीम की इस मुकाबले में जीत पूरी तरीके से सुनिश्चित कर दी थी। उन्होंने पहले तो पहली पारी के हीरो रहे ओली पोप को बोल्ड आउट करा के इसके अगले ओवर में उन्होंने जॉनी बेयरस्टो को बिना खाता खोले ही बोल्ड आउट करा के पवेलियन का रास्ता दिखाया। इनके दो विकेट के साथ भारतीय टीम के इस मुकाबले को जीतने की संभावनाएं लगभग नब्बे प्रतिशत हो चुकी थी। जो दस प्रतिशत अभी भी भारतीय टीम के पक्ष में नहीं थी वो था सिर्फ जो रूट की वजह से, क्योंकि वो भारतीय टीम को जीत के बीच में एक बड़ी बाधा बन सकते थे। लेकिन इस कार्य को लॉर्ड शार्दुल ठाकुर ने बड़ी आसानी से पूरा कर दिया। उन्होंने जो रूट को एक जबरदस्त गेंद डालकर बोल्ड आउट कर दिया और इस विकेट के साथ भारतीय टीम के इस मुकाबले को जीत सौ प्रतिशत तय हो चुकी थी। इसके बाद तो भारतीय टीम के लिए मुकाबला खेलना महज एक औपचारिकता थी। दोस्तों बता दें इस विकेट के बाद उमेश यादव ने एक जबरदस्त गेंद डालकर क्रिस वोक्स को आउट करके इंग्लैंड की टीम को पैरों तले रौंद दिया। दोस्तों बता दें जब चाय के बाद दोनों टीमें मैदान पर उतरी तो भारतीय टीम ने इंग्लैंड की टीम को महज एक घंटे के अंदर ऑल आउट कर दिया और इस मुकाबले में एक बड़ी शानदार ऐतिहासिक जीत हासिल कर ली। इस जीत के साथ ही भारतीय टीम ने श्रृंखला में दो एक से बढ़त बना ली है। लेकिन दोस्तों आप सभी भारतीय टीम की शानदार ऐतिहासिक जीत को दस में से कितने अंक देना चाहोगे, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।